हाँ, कुछ नज़र नहीं आ रहा है यार, एकदम ब्लाइंड कर देते हो तुम लोग यार। बहुत बहुत शुक्रिया तुम लोगों का, आप सबका कि आप लोग आए। और, अ, हम लोग, अ, नया सीज़न शुरू कर रहे हैं Satyamev Jayate का, और मुझे बड़ी खुशी है कि मैं आप लोगों के साथ ये शेयर कर रहा हूँ जो हमारा आज, अ, promo है, जो हमने प्रोमोज लॉन्च किए हैं, कुछ दो तीन दिन पहले टीवी पे आए और कुछ आज नए भी हैं जो आप देखेंगे, जो अब तक लॉन्च नहीं हुए हैं। तो, अ, पहले हम देखें, हम लोग प्रोमोज देखें, फिर हम लोग बातचीत करते हैं। Can we play the promos? बाद में लें, मैं देता हूँ, मैं बात करता हूँ यार पहले। तो दोस्तों, ये हमने नए, अ, सीज़न की शुरुआत की है इस कैंपेन से। इस कैंपेन में बेसिकली हमें लगा कि जो दो तीन साल से हम काम कर रहे हैं अलग-अलग विषयों पर, उसमें बहुत सारी चीज़ें आगे बढ़ी हैं, बहुत सारे लोगों ने अपने लेवल पे काम किया है, तो हमारा कैंपेन उनके बारे में होना चाहिए और वो जो जो कर पाए हैं। चूँकि बैठ जाइए ना, हम लोग बाद में मैं आपको मैं आराम से फ़ोटो दूंगा। चूँकि हमारा जो शो है वो बेसिकली कम्युनिकेशन शो है, हम लोगों को जानकारी देते हैं, अ, एक किसी भी विषय के बारे में हम खुद समझते हैं, फिर उसको लोगों के साथ बांटते हैं। तो जो एक्चुअल स्टेप्स है, जो एक्चुअल कदम है, वो या तो लोग ग्रास रूट लेवल पे लेते हैं, या संस्थाएं लेती हैं, या सरकार, कई दफ़ा सरकार लेती है। तो जितनी भी तब्दीलियां आई हैं, जैसे महाराष्ट्र में जो आंकड़ा बढ़ा है आठ नब्बे से बढ़ के नौ सौ चालीस आ गया, ये बहुत बड़ी बात है। मतलब लाखों बच्चियों की जान बची है इन दो सालों में। तो, अ, ये जो चीज़ें अब हुई हैं, ये जो तब्दीलियां हुई हैं, ये लोगों के काम से हुई हैं, अ, जो ऑन ग्राउंड लोग काम कर रहे हैं। कभी-कभी वो सरकार होती है, एडमिनिस्ट्रेशन होती है, कभी-कभी वो लोग होते हैं, एन जी ओज़ हैं। तो ये पूरा कैंपेन इन लोगों के बारे में है जिन्होंने, और इसका थॉट है मुमकिन है, क्योंकि अक्सर मैं देखता हूँ कि लोग कहते हैं कि यार हिंदुस्तान में कुछ बदलेगा नहीं। मैंने भी कहा है कभी-कभी, निराश हो जाते हैं हम लोग, हम लोग बोलते हैं यार कुछ बदलेगा नहीं, मुमकिन कुछ नहीं होगा। तो ये जो एक्सपीरियंस है Satyamev Jayate का, जो मेरा, मैं अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ आपको, पर्सनल एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, ये एक्सपीरियंस के बाद मुझे कंफर्म हो गया कि मुमकिन है।
चेंज मुमकिन है और हमसे ही होगा, क्योंकि हम चेंज वो देख रहे हैं। और ये तो हमने आपको पाँच छह कहानियां दिखाई हैं, ऐसी हमारे पास पचास साठ हैं, और ये हम ढूंढने नहीं निकले थे। <laughs> चूंकि हमारा सीजन वन ख़त्म हुआ था, हम सीजन टू की प्रिपरेशन में जब रिसर्च के लिए निकले तो लोगों को जब पता चलता है कि अरे ये तो Satyamev Jayate टीम है, तो वो बोलते हैं जैसे नागपुर में अरे वो दुकान खुली है, तो वो मतलब हमको ऐसे पता चला कि ये चीज़ें ऑटोमेटिकली हमको पता चला कि ये चीज़ें हो रही हैं। हम ये ढूंढने नहीं निकले थे ये कहानियाँ। मध्य प्रदेश सरकार ने जेनरिक मेडिसिन्स पूरे राज्य में हज़ारों दुकानें खोली हैं, तो पूरे जितने लोग हैं मध्य प्रदेश में टेस्टिंग भी फ्री होती है, दवाएं भी मुफ्त में मिलती हैं लोगों को। तो ये बहुत बड़ी बात है, कितने लाखों लोगों को इससे फ़ायदा होता है। तो हमें लगता है कि मुमकिन है, और इसी जज्बे से, इसी जज्बात से हम आगे बढ़ रहे हैं अपने नए सीज़न की तरफ। कैसे लगा? एक्चुअली ये तो <laughs> पाँच छह फिल्म है, आप मतलब मैं तो देखता हूँ तो मुझे रोना आ जाता है, मैं बड़ा जज्बाती भी हूँ। हाँ या या क्योंकि actually these are common people you know. जैसे नाजिया है, नाजिया एक लड़की है, उसका क्या ना उसके पास कुछ पैसे ज़्यादा है, ना कोई पॉलिटिकल स्ट्रेंथ है, ना कुछ है, वो आगे आके एक लड़की की हेल्प करती है, कितनी बड़ी बात है। तो it's very encouraging. I think मेरे लिए ये जो सफ़र रहा है Satyamev Jayate का, बहुत इंकरेजिंग रहा है और बहुत कुछ मुझे सीखने को मिला है। और मुझे इसलिए बड़ी खुशी हो रही है कि हम लोग दोबारा आ रहे हैं एक नए सीज़न के साथ, और मैं चाहता हूँ कि जिस तरह से लोग जुड़े हैं अब तक इस प्रोग्राम के साथ, वो उसी जोश से, उसी जज्बात से, उसी मोहब्बत और प्यार से एक बार फिर जुड़ें। हमारे पास अलग-अलग नए टॉपिक्स हैं जो बहुत ही इम्पॉर्टेंट हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग हैं, और एक नए अंदाज में हमने शो भी हमने कुछ चेंजेस किए हैं। मैं आपको बताऊं, एक बहुत अहम चेंज जो हमने इस शो में किया है वो ये है कि आज तक आ, लोग मेरी बात सुन पाते थे, लेकिन आ, अब हमने एक नई चीज़ जोड़ी है हमारे शो के साथ, वो है जो लाइव एलिमेंट है हमारे शो के साथ। तो अब लोग भी अपने विचार मुझको लाइव बता सकेंगे, फ़ोन पे, ट्विटर पे, फेसबुक पे। आ, तो जैसे ही शो ख़त्म होता है उसके बाद मैं लाइव रहूँगा, एक घंटे के लिए लाइव रहूँगा, और मैं बम्बई से लाइव नहीं रहूँगा, मैं देश के अलग-अलग शहरों में घूमूंगा, कानपुर, मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, अलग-अलग जगह, और वहाँ से मैं उस शहर के लोगों से भी मैं लाइव बात करूँगा और वहाँ से मैं कनेक्टेड रहूँगा पूरे देश से। तो आप फ़ोन कर सकते हैं, आपके ट्विटर, आपके फेसबुक को मैं रिस्पॉन्ड कर सकता हूँ, एस एम एस को। तो ये मैं लोगों की बात सुन पाऊँगा, उनके विचार सुन पाऊँगा, उनके सवाल, उनके अनुभव, कुछ वो बांटना चाहें, जो भी। तो मैं, मुझे ये एक मौका मिलेगा कि मैं लोगों की बातें, उनकी आवाज़ मैं सुन सकूँ और देश भी सुन सके। तो ये एक बहुत ख़ास नया एलिमेंट हमने इस दफ़ा हमारे सीज़न में जोड़ा है।
किस तरह के नए मुद्दे भी रहेंगे? In fact like you may be getting lots of calls from the NGOs या संस्था से कि we are we are working on this particular thing, particular we like to highlight this particular.
हाँ जी,
तो बहुत से कॉल्स आपको आते होंगे इस चीज़ से related. How do you, how you worked on this particular?
चक्कर ये कि, अ, मुझे एक्चुअली मैं जहाँ, जब से मैंने Satyamev Jayate शुरू हुआ है, <laughs> टीवी पे जब से आना शुरू हुआ है, मैं जहाँ जाता हूँ लोग मुझे सिर्फ मुद्दों के बारे में बताते हैं। अच्छी बात है, मुझे अच्छा लगता है कि लोग जो है मुझे देख के उनको लगता है कि यार मैं इनसे ये बत-, कहूँ, इस मुद्दे पे रिसर्च हो सकता है, तो मुझे खुशी होती है। अ, चक्कर ये कि हम टॉपिक रिवील नहीं करते, तो आज भी मैं टॉपिक नहीं बता पाऊँगा आपको, अ, लेकिन आप सही कह रहे हैं, बहुत सारे एन जी ओज़ हमको लिखते हैं, हमारे वेबसाइट पे बहुत सारे लोग आके हमको, अ, रिक्वेस्ट करते हैं कि ये एक बहुत अहम मुद्दा है, इसे उठाइए। अ, तो हम उस, उन सब चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए हम अपना अगला सीज़न प्लान करते हैं। लोगों की क्या भावनाएँ हैं, लोगों के क्या विचार हैं, लोगों, लोग क्या चाहते हैं, हम कौन सा टॉपिक पिकअप करें, ये सब चीज़ें हम मद्देनज़र रखते हैं, अ, इससे पहले कि हम टॉपिक्स का सिलेक्शन करें।
कभी-कभी निराश हो जाते हो कि मतलब दे मे बी फीलिंग कि they are doing something which is very good और it might be being very difficult from your side to pick up like few things, जैसे कोई मुद्दा, मुद्दे को लेकर ऐसे कहीं।
देखिए, सारे मुद्दे मुझे लगता है इंपॉर्टेंट हैं, ऐसा कोई मुद्दा नहीं है जो इंपॉर्टेंट नहीं है। अ, और एक एक करके हम कोशिश कर रहे हैं कि सारे मुद्दों को उठाएँ।
Aamir, uh, Alok here from O F M, आपके राइट में।
हाँ, जी जी जी।
मेरा सवाल है कि इस बार आपके साथ bollywood के और भी सितारे जुड़ने वाले हैं, ऐसे, ऐसी खबरें हैं, तो कितनी ये सच्चाई है उस मंच को वो लोग भी आपके साथ शेयर करने वाले हैं?
अ, <laughs> ये आप लोगों ने न्यूज़ कहीं आउट कर दी ना आप लोगों ने?
ये सर खबर आई थी अखबार में पढ़ी थी,
हाँ, ये आप लोगों की बदमाशी है। किसने आउट की थी?
तो मैं तो रेडियो में हूँ सर, किसी अखबार में थी, मैं अभी रिकॉल नहीं कर पा रहा हूँ।
आलोक, नाम बताओ मुझे। अ, कुछ हैं सितारे हैं इस दफ़ा, और वो इसलिए नहीं है क्योंकि वो सितारे हैं, लेकिन चूँकि उनका उस मुद्दे के साथ जुड़ाव है, उनका एक योगदान है शो के अंदर, उनका एक ख़ास योगदान है। तो कई, अ, हमारे टॉप स्टार्स हैं इंडस्ट्री के जो इस दफ़ा, अ, कुछ एपिसोड्स में उनका भी एक हिस्सा है। जी।
Aamir sir, uh, just
हम बताते नहीं ये सब चीज़ें, लेकिन क्योंकि क्या है, हम लोग उसको, हम पब्लिसिटी के लिए ये नहीं कर रहे हैं, आप समझ रहे हैं।
आमिर सर, जैसे आपने कहा कि
तो जो भी हमारे शो में स्टार है उस, उसकी एक वजह है वो क्यों वहाँ शो में, शो में है, प्रमोशन के लिए हम नहीं कर रहे हैं वो।
बट सेम टाइम जैसे कि हमने कहा कि लोगों के बहुत सारे चेंजेस आए, आपके क्या क्या चेंजेस है? हमने देखा आप अभी बहुत इमोशनल हो गए थे।
हाँ, एक्चुअली मेरा नज़रिया काफ़ी बदला है लोगों को देखने का, और अ, एक तो मुझ में कई चेंजेस हुई हैं। एक तो मुझ में मुझे लगता है एक पेशेंस, मैं पहले से पेशेंट था काफ़ी, और ज़्यादा पेशेंट हो गया हूँ मैं, और मैं जजमेंटल कम हो गया हूँ लोगों की तरफ। मैंने क्योंकि इतनी चीज़ें देखी हैं, इतनी गहराई में सच्चाइयों को देखा है अलग-अलग देश के अलग-अलग कोनों से, कि एक आ, फिर आपको लगता है कि यार मैं इस आदमी को जज कर रहा हूँ, लेकिन फिर मुझे रियलाइज़ होता है कि नहीं, उसकी क्या वजह है, उसकी क्या तकलीफ़ है, उसकी क्या मजबूरी है। तो ये चीज़ें मुझे ज़्यादा समझ में आई, तो एक मैच्योरिटी आई है मुझमें। उसके साथ साथ मुझे लगता है कि जज्बाती तौर पे काफ़ी मैं जज्बाती तौर पे काफ़ी मैं खूनम खून हो गया हूँ, <laughs> क्योंकि खूनम खून मतलब काफ़ी इंजर्ड हो गया हूँ। नहीं, इंजर्ड, हाँ, आ, क्योंकि क्या होता है कि हम शो पे तो आप देखते हैं कि मैं आठ दस लोगों से बात कर रहा हूँ, बारह या पंद्रह लोगों से बात कर रहा हूँ, लेकिन रिसर्च में मैं करीबन पचास साठ सत्तर सौ लोगों की कहानियाँ देखता हूँ। और जब उस रिसर्च में हम बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो हम नहीं दिखा पाते आपको, क्योंकि वो चीज़ हम नहीं दिखा पाएंगे, वो आप देख नहीं पाएंगे। ऐसी चीज़ें होती हैं जो आप देख नहीं पाएंगे। लेकिन उस विषय को समझने के लिए, उस टॉपिक को समझने के लिए मुझे वो चीज़ें देखनी ज़रूरी हैं, मुझे वो जानकारी पाना ज़रूरी है। आ, जैसे मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ कि एक जो हमारा प्रीवियस एपिसोड में, प्रीवियस सीजन में हमारा एक एपिसोड था फाइटिंग रेप वाला, तो उसमें एक लड़की थी जिसका बलात्कार हुआ था और जिसको लोगों ने, जिन लोगों ने वो किया था उन्होंने उसको जला भी दिया था। और वो जब अस्पताल में थी तो उस हालत में उसने अपना डाइंग डिक्लेरेशन दिया था। अब वो इंटरव्यू मैंने देखा है, वो हम आपको दिखा नहीं सकते, आप देख नहीं पाएंगे। मैं नहीं, मतलब मैं, मेरे लिए इतना मुश्किल था वो देखना।
तो बहुत सारी चीज़ें देखी है मैंने जो जिसका बहुत गहरा असर हुआ है मुझ पर। तो बहुत सारी चीज़ें जो हम <clears throat> हम टीवी पे नहीं दिखा सकते, वो बच्चे भी देख रहे हैं और लोग भी देख रहे हैं, तो we have to keep that in mind. और हम कोशिश करते हैं कि हम टॉपिक आपको समझाएं, लेकिन uh, कुछ चीज़ें जो नहीं देखी जाएंगी हर इंसान से, वो हमने तो रिसर्च के दौरान मेरे सामने बहुत सारी चीज़ें आती हैं। तो जब मैं कहता हूँ कि इमोशनली काफ़ी मुश्किल रहा है ये सफ़र मेरे लिए, वो इसलिए क्योंकि मुझे ऐसी चीज़ों का सामना करना पड़ा, ऐसी सच्चाइयों को देखना पड़ा बहुत नज़दीक से, ऐसे लोगों की, ऐसे लोगों के जज्बातों के नज़दीक मैं आया जो एक तरह से अब्जॉर्ब करना बड़ा मुश्किल है। उसके साथ फिर समझौता करना, उसको अब्जॉर्ब करना, उसको समझना, उसको गुस्सा आता है, आप हेल्पलेस भी फील करते हैं, आप चाहते हैं कि आप फ़ौरन इस बाकी बाकी शो छोड़ो, पहले ये प्रॉब्लम, इस आदमी का प्रॉब्लम सॉल्व करो, आप वो करना चाहते हैं। तो इमोशनली ये बहुत मेरे लिए मुश्किल रहा है ये सफ़र, मुझे लगता है।
सर, आप, आपके जब पहला सीजन चालू होता था, शो के जो नाम के लिए लेके बहुत सारी मतलब डिस्कशन थे, ये नहीं होना चाहिए, ये नहीं होना चाहिए, you know जब शो का जब पहला सीजन चल रहा था, you know जब उसका टाइटल था, बहुत
सॉरी, दोबारा बोलिए। अरे यार तुम लोग ये ठीक से आंसू तो पोंछने दो यार, क्या कर रहे हो?
सॉरी,
हाँ सॉरी, फिर से पूछिए।
शो का जो फर्स्ट डे था, जब पहला प्रेस कॉन्फ्रेंस था, बहुत सारे कंफ्यूजन था कि क्या नाम रखना चाहिए, <coughs> क्या टाइटल रखना चाहिए। तो डू यू थिंक जो ये टाइटल है एकदम परफेक्ट है और इंडिया के लिए एक Satyamev Jayate को जो स्टैंड है बहुत स्टैंड हो गया।
हाँ हाँ हाँ, मुझे ये टाइटल बड़ा पसंद है। मुझे लगता है कि ये हमारे देश का नारा है, मोटो है, Satyamev Jayate, और हम सबका है ये, ये किसी एक का नहीं है, हम सबका है ये नारा। तो मैं बड़ा खुश हूँ कि हमने इसी को हमारा टाइटल बनाया।
आमिर, एक कहावत है, सच कड़वा होता है, और कड़वा होने की वजह से काफ़ी लोग आपसे फिर खुंदक भी खाते हैं, लाइक थ्रेट वगैरह, जैसे डॉक्टर्स वगैरह का हुआ था एक बार मेडिसिन के लिए लास्ट सीजन में, तो ऐसे कुछ थ्रेट वगैरह आते हैं, कोई ऐसी कुछ ऐसे लोग आपको खत या कुछ कॉल वॉल?
जी। नहीं, थ्रेट तो मुझे नहीं आया कोई, धमकी तो नहीं आई है मुझे, नहीं। लेकिन मैं जानता हूँ कि कुछ लोग देखिए क्या होता है कि जब हम शो में हम कुछ चीज़ें दिखाते हैं तो जो लोग स्टेटस को से खुश हैं, जो चाहते हैं कि जो समस्या वो है वो उसको ऐसे ही बनी रहे, उससे हमको फ़ायदा है। कुछ लोगों को फ़ायदा होता है ना, तो जिन लोगों को फ़ायदा है वो नहीं चाहते कि चीज़ें बदलें, इन चीज़ों से उनको फ़ायदा है। तो वो जब हमारा शो देखते हैं तो उनको तकलीफ होती है, वो बोलते हैं कि यार उनके मन में ये बात आती होगी कि ये तो बदलने की बात कर रहा है, तो हाँ गड़बड़ कर रहा है ये, तो उनको तकलीफ होती है। लेकिन जो 99% लोग हैं जो तब्दीली चाहते हैं, हिंदुस्तान में आज हर व्यक्ति एक बेहतर ज़िंदगी चाहता है, न्याय चाहता है, सुरक्षा चाहता है, तो ये जो बेसिक चीज़ें हैं, एजुकेशन चाहता है, हेल्थ केयर, स्वास्थ्य सेवाएं चाहता है, तो ये जो बेसिक चीज़ें हर हर इंसान चाहता है और जो हमको मिलना भी चाहिए, जिसके लिए हम टैक्सेस देते हैं। हमारा पिछला शो आपने देखा होगा, आ, हमने उसमें समझाया, क्योंकि बहुत सारे लोगों को लगता है कि वो टैक्स नहीं देते। हर आदमी टैक्स देता है, इनडायरेक्ट आप पेंसिल खरीदते हैं उस पर टैक्स है, आप किताब खरीदते हैं, आप खाना खरीदते हैं, आप कोई भी चीज़, ये आपने कैमरा की बैटरी खरीदी उस पर भी टैक्स है। तो हर चीज़, हर इंसान टैक्स भरता है, चाहे वो जितना भी गरीब हो। और दो तिहाई हिस्सा हिंदुस्तान का जो इकट्ठा होता है हर साल, दो तिहाई वो इनडायरेक्ट टैक्सेस से होता है। तो ये हमारा पैसा है, हम सब का पैसा है, गरीब से गरीब आदमी का योगदान है इसमें। तो लिहाजा फ्री हेल्थ सर्विसेज, स्वास्थ्य सेवाएं या फ्री एजुकेशन, ये हम मतलब ये कोई हमारे हम हम पर कोई एहसान नहीं कर रहा है। हर आदमी, हर हिंदुस्तानी ने इसके पैसे दिए, तो लिहाजा हर हिंदुस्तानी बदलाव चाहता है। तो 99% लोग इस शो को पसंद करते हैं, एक परसेंट है या एक परसेंट से भी कम होंगे शायद जो जो, जो नहीं चाहते कि चीज़ें बदलें, वो नाखुश होते हैं। आ, लेकिन ठीक है, हमें उससे दिक्कत नहीं है, उससे हमको पता लगता है कि हम सही कह रहे हैं। <laughs> जब हमको पता लगता है कि यार कुछ लोग नाराज हो रहे हैं जिनको ये चाहते हैं कि ऐसा ही रहे, तो हम समझ जाते हैं कि फिर हमने सही बात कही होगी।
सही दिशा में जा।
हाँ
आमिर सर, यहाँ पे आपके सामने मधु फ्रॉम बीबीसी रेडियो।
जी मधु।
सर, सबसे पहला तो सवाल यही है कि Satyamev Jayate Season 1 से लेकर और अब तीसरा, लोगों से बहुत सारा प्यार मिला है, बहुत इज्जत मिली है। अ, जानना चाहेंगे जब अ, लोग अब आपको अभिनेता कम और एक दोस्त ज़्यादा मानने लगे हैं, ये जो नई जिम्मेदारी आपके कंधों पर आई है उसे आगे चलकर कैसे इस कर्तव्य को निभाने वाले हैं, और एक, एक बड़ी जिम्मेदारी है ये।
हाँ, मुझे आप बिल्कुल सही कह रही हैं कि लोग जो हैं मुझे सिर्फ एक एक्टर के रूप में अब नहीं देख रहे हैं। जब मैं पीके की शूटिंग के लिए गया था राजस्थान, कई महीने हो गए इस बात को, धूम थ्री आने वाली थी, मैं उस उस टाइम की बात कर रहा हूँ, धूम थ्री रिलीज़ नहीं हुई थी, रिलीज़ होने ही वाली थी, पीके की शूटिंग के लिए मैं गया था। तो आमतौर पे जब मैं किसी छोटे शहर में जाता हूँ तो वहाँ की जो मीडिया होती है, जब वो मुझसे मिलती है, वो मुझसे आए मिलने के लिए, जैसे मैं लैंड हुआ तो उन्होंने जो सवाल पूछे, एक भी सवाल धूम थ्री के बारे में नहीं था, जबकि वो मेरी फिल्म रिलीज होने वाली थी।
झुंझुनू में मैं लैंड हुआ, छोटा सा एयरपोर्ट है। एक भी मीडिया व्यक्ति ने मुझे नहीं पूछा कि आपकी धूम थ्री आ रही है, उसमें क्या रोल है, उनको इंटरेस्ट नहीं था धूम थ्री में। एक ने यह नहीं पूछा कि आप किस फिल्म की शूटिंग के लिए आए हैं, पीके राजस्थान क्यों आए हैं, राजस्थान का कुछ कैरेक्टर है आपका, क्या है, मतलब पीके में भी इंटरेस्टेड नहीं थे वो। करीब 20 मिनट हमारी बात हुई एयरपोर्ट पे ही, और उन्होंने सिर्फ Satyamev Jayate के बारे में पूछा। हर सवाल Satyamev Jayate के बारे में था। तो मुझे उस दिन एहसास हुआ कि इन लोगों को मेरे फिल्म करियर में कोई इंटरेस्ट भी रहा नहीं, तो मेरे रिटायर होने का टाइम आ गया।
आमिर,
लेकिन अच्छा हुआ धूम थ्री चल गई भाई उसके बाद। हाँ। Let me just answer your question fully first, sorry. तो मुझे लगता है कि ये, इससे मुझे एहसास होता है कि लोग मुझे सिर्फ एक एक्टर के रूप में नहीं देख रहे हैं, और मुझे खुशी होती है इस बात की। मैं एक इंसान हूँ और मैं सिर्फ एक एक्टर नहीं हूँ, लेकिन एक, एक इंसान के तौर पे मैं जो कुछ मुझसे बनता है, जो कुछ मुझसे होता है, मैं करने की कोशिश कर रहा हूँ। और चूंकि मेरा काम यह है कि मैं लोगों के दिलों को छूता हूँ कहानियों के ज़रिए, तो मुझे लगता है मुझे उसी का इस्तेमाल करना चाहिए, जिससे कि शायद मैं लोगों की ज़िंदगी में तब्दीली ला पाऊँ, शायद समाज में एक तब्दीली आ पाए शायद। तो ये कोशिश लेकर हम शुरू हुए थे और इस जिम्मेदारी का मुझे पूरा एहसास है। इसके साथ साथ जो एक पर्सनली मुझ पर जिम्मेदारी आती है उसकी, वो भी, उसका भी एहसास है मुझे, उससे डर भी लगता है <laughs> क्योंकि अल्टीमेटली मैं भी इंसान हूँ, गलतियाँ मुझसे भी होती हैं, आ, लेकिन कोशिश करता हूँ मैं कि मैं सही राह पर चलूँ।
Aamir, as you said, oh, sorry.
ji जी एवरी एवरी टॉपिक, हर टॉपिक पे कुछ ना कुछ मुझे ऐसा सामने आता है कि जब मुझे लगता है कि ये कैसे हो रहा है यार, मैं एकदम टोटली शॉक्ड हूँ। हर टॉपिक में मुझे ये, क्योंकि टॉपिक जब हम रिसर्च करते हैं तो मेरी टीम देश भर में अलग अलग वीडियो शूट करती है, लोगों से बात करती है, वो पूरा जो माल है वो मेरे सामने आता है, मैं अपने घर पे बैठ के टीवी पे देखता हूँ। और उस दौरान बहुत सारी चीज़ें एक एक करके खुलती हैं हमारे सामने। और जो हमारे शो के डायरेक्टर हैं सत्यजीत भटकल, वो आज है नहीं हमारे साथ, स्वाति और सत्या, वो उस मटेरियल को थोड़ा ऑर्गेनाइज करते हैं मेरे लिए इससे पहले कि मैं देखूं, और फिर वो मेरा रिएक्शन भी देखते हैं। <laughs> उनको भी मालूम है कि यार ये जब देखेगा तो इसका क्या रिएक्शन होगा। तो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो टोटली शॉकिंग होती है, मुझे लगता है कि ये कैसे हो सकता है यार, हाउ इज दिस पॉसिबल। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपको इतना पेन होता है, आपको लगता है कि इंसान कैसा इतना गिर सकता है, कैसा इतना कठोर हो सकता है, कैसे ये पॉसिबल है कि आप किसी के साथ ऐसा कर सकते हैं, how is it possible, believe नहीं होता है। और उसके साथ साथ फिर हम ऐसे भी लोगों से हम मिलते हैं, देखते हैं उनके बारे में, जो हमको लगता है कि यार ये आदमी इतना कमाल का काम कैसे कर रहा है, ना इसके पास पैसों की ताकत है, ना इसके पास कोई और पावर है जो नॉर्मल पावर होता है लोगों के पास, कुछ नहीं है, लेकिन ये इंटरनल उसकी <laughs> इतनी ताकत है कि वो इतना बड़ा काम कर जा रहा है। तो ये सारी चीज़ें हमको, you know, we realise that every time. Uh, her topic पे मैं अलग-अलग जज्बातों से मैं ऐसे घूमता हूँ। पहले गुस्सा आता है, फिर मुझे सरप्राइज शॉक्ड हो जाता हूँ, फिर मैं इमोशनल होता हूँ, फिर मैं रोता हूँ, फिर मुझे खुशी भी होती है, फिर मुझे लगता है कि यार क्यों कर रहे हैं ये, कुछ नहीं होगा। फिर मैं किसी का इंटरव्यू देखता हूँ, मुझे लगता है हाँ यार देखो ये बंदा देखो कैसा निकला। तो बहुत सारे इमोशन से मैं गुजरता हूँ रिसर्च के दौरान, और हर टॉपिक में बहुत सारे दिन जाते हैं जब तक मैं पूरी तरह से टॉपिक से वाकिफ नहीं हूँ, क्योंकि it's not just the video interviews, हम लोग फिर उसके लीगल पेपर्स भी पढ़ते हैं कि इस पे लॉ क्या है, लॉ क्या कहता है, तो वी हिस्ट्री क्या है, ये कहाँ से शुरू हुआ, कन्या भ्रूण हत्या शुरू कहाँ से हुआ, तो ये सारी चीज़ें।
Aamir, uh, <clears throat> this time you said कि the episode, uh, there would be some changes in the episode, एक, uh, episode के बाद एक घंटा लाइव रहेगा, तो उसका टोटल टाइम ड्यूरेशन कैसा रहेगा?
Aamir, एक, एक, एक
In fact like how much would be the time duration for the entire?
अ, जो शो है हमारा डेढ़ घंटे का शो है एज यूजुअल, और जो उसका लाइव एलिमेंट है वो एक घंटे का है। तो जो लोग जुड़ना चाहें, जो लोग चीज़ करना चाहें, जो लोग उस टॉपिक को उसी वक्त गर्मा-गर्म डिस्कस करना चाहें, आ, लाइव, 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 मतलब शो खत्म हुआ ठाक मैं लाइव हूँ। क्रिकेट मैच कैसे होता है लाइव, एकदम क्रिकेट मैच जैसा live.
Aamir, uh,
Aamir, ever since we have gained, uh, uh, freedom from the clutches of the Britishers, ours has been, uh, uh, our economic has been, uh, developing economy, you know, and the सवाल, सबसे बड़ा सवाल है रोटी, कपड़ा, मकान, poverty. तो इसके to bring, uh, uh, changes on par with this, would, would we be have, would you, uh, show some issue ताकि हमारे यहाँ इतना changes आ जाए कि issues ही ना उठे इससे connected, poverty से self sufficient हो जाए every individual.
Uh, well, that is the ultimate aim, but I don't know whether there's any easy way to reach that, that, that place. See, what, what we believe, Satyamev Jayate में जो जितने लोग काम कर रहे हैं, सत्या, स्वाति, मैं, लैंसी, जितने हम सब लोग काम कर रहे हैं, हमारी क्या सोच है? हमारी सोच ये है कि हमारे देश में, हमारे लोगों में बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, इश्यूज हैं, और एक तरीका होता है कि ऊपर से हम उनको सॉल्व करने की कोशिश करें। कोई कानून आ गया, लॉ ला दिया कि ऐसे नहीं करो, सब लोग ऐसे बंद कर दो कल से, तो ऊपर से एक तरीका होता है। एक तरीका होता है नीचे से, नीचे से मतलब ग्रास रूट लेवल से, मतलब आप लोगों का मन बदलें। अगर मैंने आपका मन बदल दिया फिर आपको कानून की जरूरत नहीं है, फिर वो कानून है या नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, हम में से कितने लोग हैं जो सीट बेल्ट पहन के जाते हैं गाड़ी में? कानून है सीट बेल्ट का, तो हाँ, आप पहनते हैं, वेरी गुड, <laughs> मैं भी पहनता हूं। तो मेरे बहुत सारे दोस्त हैं, पुलिस को देखते हैं कड़ाक, उन्होंने सीट बेल्ट पहन लिया, तो उनको लगता है वो बड़े स्मार्ट हो रहे हैं, देखा पुलिस वाले से पहले ही मैंने सीट बेल्ट पहन लिया। मैं बोलता हूं बेवकूफ, तुम सीट बेल्ट पहन रहे हो पुलिस वाले के लिए, मैं सीट बेल्ट पहन रहा हूं अपने लिए। पुलिस मुझे पकड़े नहीं पकड़े, मुझे अपनी जान बचानी है, इसलिए सीट बेल्ट पहनो कि तुम्हारी जान बचेगी, खुदा ना खास्ता एक्सीडेंट हो जाए तुम्हारी जान बच जाएगी, इसलिए नहीं कि तुम पुलिस वाले को तुम, तुम पे फाइन मार रहा है। तो ये जब मैं आपका मन बदलूंगा तब आप पुलिस वाले के लिए सीट बेल्ट नहीं पहनेंगे, वो आप अपने लिए पहनेंगे, फिर वो लॉ की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको। आप समझ रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूं? तो हमारी कोशिश है कि हम नीचे से काम करें और जो भी मुद्दा हो वो हम लोगों का मन बदलें, जज्बाती तौर पे हम आप पर असर करें, तो ये हमारी कोशिश है।
आपको अगर एक दिन का प्राइम मिनिस्टर बनाया जाए तो किस तरह बदलाव लाएंगे?
नहीं, एक दिन में तो खैर बदलाव लाने की कोशिश भी फजूल है।
फिर भी सबसे पहले क्या जहन में आएगा आपके कि हमारे देशवासी अच्छे हो जाएं, सशक्त हो जाएं हर तरह से? कोई भी एक चीज़।
मुझे लगता है कि हमारे देश ने एक अच्छा प्रधानमंत्री चुना है, हम उनकी बातें सुने वो बेहतर होगा, और वो जो हमें बताएं एज अ लीडर हम उनको फॉलो करें। जहां तक मेरा सवाल है, मैं एक कम्युनिकेटर हूं, मैं अपने आप को एक क्रिएटिव इंसान के रूप में देखता हूं, और मेरा ये मानना है कि एक क्रिएटिव इंसान की जो जिम्मेदारी होती है वो सिर्फ आपका मनोरंजन करने की नहीं होती, बल्कि समाज में एक मॉरल फाइबर को बिल्ड करने की जिम्मेदारी हमारी होती है। हमारे कहानियों के जरिए हम बच्चों पर क्या असर डालते हैं, उनके सोच विचार हम कैसे बनाते हैं, तो जो सोशल फाइबर है उसको हम बिल्ड करते हैं, ये हमारी जिम्मेदारी है, ये मेरा मानना है। आ, हम क्या सीख दे रहे हैं, हम किस तरह के जज्बात बच्चों में पैदा कर रहे हैं, हम लड़कों को क्या सिखा रहे हैं, हम लड़कों को क्या सिखा रहे हैं, तो ये सारी चीजें हैं। तो एज अ क्रिएटिव पर्सन, चाहे आप एक्टर हो, आप पेंटर हो, आप पोएट हो, आप म्यूजिशियन हो, अलग-अलग क्रिएटिव लोग हैं, अ, मुझे लगता है कि हर क्रिएटिव इंसान की ये जिम्मेदारी भी होती है, अ, न सिर्फ आपको मनोरंजन, आपका मनोरंजन करना, लेकिन उसके साथ-साथ आपको एक बेहतर समाज बनाने की कोशिश करना, उस पर एक असर, अच्छा असर डालने की कोशिश करना।
आमिर, श्वेताभ एबीपी न्यूज़ से।
जी, जी।
आमिर, जैसे आपने जिक्र किया अभी कि देश ने एक अच्छा प्रधानमंत्री चुना है, पिछले जब सीज़न शुरू हुआ था Satyamev Jayate का, तो उस वक्त भी आप केंद्र में भी मंत्रियों से मिले थे उस मुद्दे को लेकर जिसका असर हो रहा था, जिस पे कई कानून बनने की भी बात हुई थी।
इस सीज़न में दो सवाल मैं आपसे जानना चाहूँगा, ये आप सीज़न कब लेके आ रहे हैं और नई सरकार के आने के साथ क्या आप नए मुद्दे जो उठाएंगे उस पर भी सरकार से सहयोग की अपेक्षा आपको है, उस मुद्दे को लेकर?
जी, अ, पहला सवाल है आपका, हमारा शो कब शुरू हो रहा है? 21 सितंबर जो संडे है, 21 सितंबर को हमारा शो शुरू होगा, पहला शो, पहला एपिसोड। तो हर संडे 11 बजे जैसे हम आते हैं, हर संडे 11 बजे 21 सितंबर से। अ, 6 एपिसोड्स हैं इस दफ़ा, तो सितंबर में 2 संडे हैं और फिर अक्टूबर के 4 संडे, तो अक्टूबर के आखिर तक ये चलेगा सीज़न हमारा। अ, हम हमेशा अपेक्षा रखते हैं सरकार से, चाहे वो केंद्र सरकार हो या राज्य सरकारें हों, अ, और हमारी कोशिश रहती है कि हम जो कुछ हमारे सामने आया है हम उनके साथ भी बांटें। तो अक्सर मैंने राज्य सरकारों को, और इस हाल ही में मैं प्रधानमंत्री जी से भी मिला, तो हमारे सामने जो कुछ आता है हम उनके साथ शेयर करने की कोशिश करते हैं। और हम चाहते हैं कि, अ, क्योंकि हम, हमने, हम सब ने हमारी सरकारों को चुना है, चाहे वो केंद्र सरकार हो या राज्य सरकारें हों, तो हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो, और एक बड़ी तादाद में जो लोग हमारा शो देख रहे हैं और जो हमारे शो पे मिस्ड कॉल्स के ज़रिए या एस एम एस के ज़रिए जो मैसेजेस हमको भेजते हैं, किसी भी एक मुद्दे को लेकर जो एक हम सवाल पूछते हैं उस पर हमको जवाब आता है, तो वो हम शेयर करते हैं रेलेवेंट अथॉरिटीज़ से, चाहे वो केंद्र सरकार हो, राज्य सरकारें हो, म्यूनिसिपैलिटीज़ हो, उनके साथ हम शेयर करते हैं। और हमारी कोशिश रहती है कि हम, अ, उनका ध्यान उन मुद्दों पर लाएं और हमारी उम्मीद उनसे रहती है कि वो सही कदम उठाएं।
और एक सवाल और आपसे जानना चाहेंगे कि पहले आपने जब सीज़न शुरू हुआ था Satyamev Jayate का, उस वक्त आपने फिल्म और एड्स उस वक्त आपने टेलीविज़न पे बंद कर दिए थे, ऐसा कहा गया था कि आमिर पूरी तरह सिर्फ Satyamev Jayate के बारे में ही, क्या वो तो
जी हाँ, अभी भी चालू है, मेरा कोई एड्स नहीं है।
इस
मेरे एड्स सिर्फ, अ, शायद वो एक कुपोषण का मैं एक कैंपेन मैंने रा-, अ, केंद्र सरकार के लिए किया था, वो शायद कहीं अभी भी दिखाया जा रहा होगा तो दिखाया जा रहा होगा, लेकिन और कोई मैं, अ, वो तो पब्लिक सर्विस फिल्म थी जो,
जी नहीं, मेरा सवाल ये था कि क्योंकि आपकी पीके भी आने वाली है आगे, तो जब वो उस तफ, उस दौरान आप।
हाँ, हाँ, इश्तेहार मैं नहीं कर रहा हूँ इस वक्त, तो मैं कोई इश्तेहार नहीं कर रहा हूँ, एड्स मैं नहीं कर रहा हूँ।
Aamir, Aamir.
हाँ हाँ, हम्म, बहुत फर्क नजर आता है। जब आप फिल्म देखेंगे आपको बिल्कुल फर्क नजर नहीं आएगा। हाँ नहीं नहीं, ऐसे दो टाइप के नहीं है।
देखिए, मेरे मन में ये बात है क्योंकि मैं पिछले 25 सालों से एज एन एक्टर काम कर रहा हूँ और मुझे पूरा भरोसा है अपनी ऑडियंस पर। तो जो दो तीन लोग जो केस कर रहे हैं ना, उनको भूल जाइए। <laughs> बाकी जो देश की जनता है, जो देश के लोग हैं, वो मुझे 25 साल से जानते हैं और मेरी फिल्म में आइटम गाना नहीं होता भाई। तो आप सोचिए, तो अगर कोई भी सीन होता है उसका कोई वजह होती है, उसकी कोई रीज़न होती है। और जब भी कम, कभी हमने कोई ऐसी फिल्म बनाई है, जैसे हमने दिल्ली बेली बनाई थी जो अडल्ट फिल्म थी, तो हमने आगे आके आपको बताया कि ये अडल्ट फिल्म है, आप 18 के नीचे हैं तो आप बिल्कुल नहीं देख सकते, और अगर आप 18 के ऊपर हैं तब भी हम आपको बताना चाहते हैं कि इसमें भाषा जो है अश्लील भाषा का इस्तेमाल किया गया है, आप शायद इस चीज़ को ना पसंद करें। I don't think कोई producer history of Indian cinema में बार बार आगे आके लोगों को ये बोलता गया। तो मैं अपनी जिम्मेदारी पूरी तरह से समझता हूँ और मुझे यकीन है कि जो मेरी ऑडियंस है वो भी मुझे जानती है, समझती है और वो भी ये बात को समझती है कि पीके में जब वो फिल्म देखेंगे तब उनको, उनको भी यकीन है कि जब वो फिल्म देखेंगे उन, उन, उनके जो सवाल हैं वो उनका उनको जवाब मिल जाएगा।
आमिर, अभी जैसे आपने बोला कि हम लड़कों को अच्छी शिक्षा दें, तो एक अभी प्रेस मीट में शाहरुख खान ने भी बोला था कि कोई भी, मैं अपने खुद के लड़कों को भी यही कहना चाहूँगा कि अगर वो कुछ भी करके आए तो उसे शर्मिंदगी महसूस ना हो, मीन्स ऐसा करे काम, अच्छा काम करे।
Hi Aamir.
तो आप कुछ कहना चाहेंगे हमारे?
हमेशा अच्छा काम करें, ऐसा काम कभी ना करें जिससे शर्मिंदगी महसूस हो।
हाँ, तो आप हमारे, हाँ, तो आप हमारे युवा पीढ़ी को कुछ कहना चाहेंगे?
हाँ, एक्चुअली मैं अपने uh, मैं अपने बच्चों को जो सीख देता हूँ वो एक ही सीख होती है, और मेरी कोशिश ये रहती है कि मैं चाहे आयरा हो, जुनैद हो या आज़ाद हो, उनको मैं, रीना, आयरा, घर वाले सभी हम यही सीख देने की कोशिश करते हैं कि वो जैसे जैसे वो बड़े हों तो उनको संवेदनशील बने, वो सेंसिटिव बने। हम ताकत पर अहमियत नहीं डालते, अरे तुम पिट के आए जाओ उसको फिर फिर मार के आओ, हम ताकत पर अहमियत बिल्कुल नहीं देते। हम अहम, हम हमारे परिवार में, हमारे फैमिली में हम अहमियत देते हैं जज्बातों को, इंसानियत को। एक समान, सब हर आदमी एक समान है, चाहे वो जो भी हो, अब जिससे भी आप मिल रहे हैं। हम बच्चों को ये सिखाते हैं कि आप जिससे भी मिल रहे हैं वो बिल्कुल आप जैसा है। जिस तरह आपको किसी चीज़ का दर्द होता है उसे भी उतना ही दर्द होता है। तो हम बच्चों को, हम अपने बच्चों को कोशिश करते हैं कि हम जज्बाती बनाएं, संवेदनशील बनाएं, कठोर ना बनाएं, उनमें हम गुस्सा पैदा ना करें, उनमें हम, हम उन्हें हम ये कभी ना कहें कि किसी को किसी पे हिंसा करो, हिंसा से दूर रहो, प्यार मोहब्बत से आगे बढ़ो। ये हम कोशिश करते हैं उनको सिखाने की और इस पे हम बड़ा जोर देते हैं।
Hi, hi, Aamir. This is Rahul here.
Hi Rahul,
Uh, I congratulations uh, to you and your team for season 3.
thank you, thank you.
I actually wanted to ask you two questions. One is, uh, both are on the current uh, uh, news right now, what's happening. The censor board has come out with the regulation that, uh, you know, words like virginity shouldn't be used in the movies. You know, what is your take on it? Uh, that's the first one.
Is that so?
Yeah.
You're kidding? You're serious?
No, that, that's, yeah, <laughs> very serious. The, uh, okay.
You cannot use that word only in the film.
No, like words like these, uh, which are vulgar.
Matlab in a in a in a U film or in an adult film or for, for any film? Is there a is, is there a is there a qualification to it or no?
For, no, uh, no, there's no qualification to it as of now.
As of now.
Everything is just taken in isolation, printed, and then everybody starts believing it is a fact. I have, I have been on the advisory panel of censor board और ऐसा कुछ नहीं है कि you can't use the word virgin as far as I know.
So let's wait and understand exactly. Bhavna is right. Hmm.
Now he is saying that a new guideline has come about, in which case first we have to investigate if the guideline has come about and not make it a generic statement, yes.
Yeah. And what does it exactly say? I agree with Bhavna. I think we should just be patient, see exactly what the guideline says, and then I can respond to you.
Okay.
But I, I, I do believe that, uh, I do believe that, uh, you know, in general, I can answer in general.
Aamir, I have something to uh, tell you on this.
In general, I do believe that there are certain words which I would not like my own children to hear, and which is why I would uh, be sensitive towards other people's children as well in, in what kind of language we use in our films. And in, in case I want to use those kind of words or language, then I would make sure my film is adult and is appropriately advertised as, as, as an adult film, so that people come to know properly that it is an adult film.
Okay.
Then they can take their decision. I'll complete my answer. And other than that, I believe that uh, there should be freedom of speech. If I'm showing a film to an adult person, then he or she is old enough to decide whether they want to see the film or not, and they can choose not to. Uh, if they find that it's something that's objectionable, they can not see the film. You know, you don't need to censor it from them.
Okay.
Yes, yes.
Uh,
Aamir, uh, I wanted to mention something here. Mardaani has been given an A rating, and you have gone on Twitter and praised the film. And not only the film, the film's subject as well, which is very bold. Not only bold, probably everyone needs to see a film like that, but the censor board has given it an A certificate, and people can't see the film, and uh, Rani is working on, you know, getting a recertification for the film. So what do you have to say on that?
Well, I, I, there are some words in the film that I would not want my children to see or hear. I think there is, there are words in the film. So I think that uh, personally, I'm giving my personal response, that if it's a film that I would not want young children to watch because there's language used in that. I also feel that very small children should not see violence of this kind.
There's a shot of a finger getting cut. I mean, there's, you know, it's not shown, but it is. I don't want a 8-year-old child to see that. I think that's, I think, I, I know Rani may have a different opinion.
But Aamir, no, no, but to add to that, yeah, yeah, sure.
Can I just complete what I'm saying? You know, Rani may have a different opinion, and I respect Rani very, very highly. She's a very close friend of mine. I've seen the film, but I feel that, uh, the film does have a certain amount of violence. And in fact, I personally feel that we have become so insensitive to our children that we show them almost anything. Strange things we show them. I'm not talking of Mardaani, I'm talking of many films. I see, you know, the most absurd things are sometimes shown in a U film or a UA film. And I can't believe my eyes to <laughs> see that how is this shown in a U or a UA film. I personally feel we should be much more careful, if you ask me. We should be careful to the kind of violence we are exposing our children to. That's a very important thing. Extremely important. I completely believe in freedom of speech. I'm a creative person myself. But I also believe that I have a responsibility towards what I'm showing my children and what age group am I exposing what thing to. Yes, there's an argument today, everything is on the net and he, no matter what age you are, you can see what you want. Fine, I understand. But I have to fulfill my responsibility. I'm not going to comment about what can be seen on the internet or not. I don't want to show my child something. So I won't show it to other, other people's children. I genuinely believe that children need to have a space where they can grow freely without, uh, violence being, you know, shoved down their throat, uh, in the huge doses that we often sometimes do. Uh, so that is something we need to take care of. And, and, and that goes for a number of films. I'm not talking about Mardaani, Mardaani only. It's, it's a number of films. Yeah.
Uh, I mean, uh, my s- second question, which I just want to complete,
Hi Aamir, uh, Satyamev Jayate के जरिए से।
Yeah.
uh, is that uh, uh, since your show talks about a lot of issues in India, uh, a lot of poverty-stricken and other issues which are, uh, you know, uh, affecting a lot of us uh, today in today's time. Uh, the censor board basically uh, cuts out a lot of content uh, and probably makes it an adult film like Mardaani, which was talking about human trafficking. And this message does not go uh, across to uh, the entire nation for which the mo- movie is made. Uh, so would you like to address such an issue in uh, Satyamev Jayate?
I, I've not understood your question.
Uh, so, sorry? So, uh, uh, would you like to address this issue in Satyamev Jayate where the censor censorship?
Censorship? Censorship, uh, is an issue that comes pretty low in our priority, <laughs> I believe.
Okay.
Censorship comes pretty, at this point of time, it comes pretty low in our priority, I would, I would imagine.
Uh, नहीं, इस वक्त डायरेक्टली तो नहीं है bollywood के साथ कोई, लेकिन मैं क्यों बता रहा हूँ आप लोगों को ये सब? <laughs> हाँ, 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 हाँ।
Aamir, uh, Aamir, right here in the center, here, um, Sakhi from, uh, Headlines Today and Aaj Tak. I, I just wanna ask you, uh, Shwetab from ABP asked you about the new government coming in, and you know, uh, the new government is al-, al-, already obviously doing a lot in their power to change things. Um, you know, Narendra Modi just gave out a very, uh, poignant speech on 15th August where he talked about various issues, which is not known for a prime minister to come out and say on a 15th August speech at, you know, Lal Killa. He talked about cleanliness. He talked about, um, um, you know, asking, uh, you know, the sons of the country what they're doing instead of asking the girls. What are those main issues that you yourself as an individual who is conducting such a show, uh, and a public figure would like the government to take head on at this point in time?
Four issues. Healthcare, public health. Public health is a very, very important issue to a bulk of the country. So for me, the four issues are public health, education, uh, the justice system, and law and order. Because these are the four basic things that any individual needs. I need security. I need to feel safe for myself and for my loved ones. So if I can get security, if I can make sure that my children get good education, if I can make sure that if one of us falls ill, we will get good treatment without having to spend lakhs of rupees. And if someone ever is unfair to me or cheats me or harms me in any way, then I will in fact get justice. So these are the four things that I would really, uh, feel which are very, very fundamental to any society, not just our society, fundamental to any society. Security, education, healthcare, and justice.
Also, Aamir, um, you know, a lot of corporates, uh, uh, involve themselves in, you know, corporate social responsibility, a lot of CSR activities, and they, uh, they're usually connected to NGOs, and there are lots of international NGOs like Greenpeace and Amnesty who are doing, uh, all that they can. Do you think the corporates need to probably, uh, join hands with the government and with, uh, uh, shows like these and come forward and do what they can?
Well, I think all of us have to. I think corporates have their own responsibility, and corporates are also made up of human beings like you and me. So I think that when, as a society, we become more and more sensitive towards each other, and when we become more and more sensitive to other people, you know, we are sensitive to our own needs, we are sensitive to our own, uh, pain, but sometimes we are not sensitive to other people's pain and their needs and their requirements and their...
So the day we start becoming sensitive about other people, then all of this will happen, whether it's a corporate, whether it's an individual. All of us can contribute. Each one of us has a lot to contribute. It is, it's not just money. Yeah.
Hi Aamir, Prerna from Prerna from Rajshri.
Hi, hi. So I'll take a last couple of questions. Yeah, yeah, tell me.
Uh, yeah, my question was, अभी अभी हम अडल्ट कंटेंट के बारे में डिस्कस कर रहे थे, तो क्या आपको नहीं लगा कि पीके का जो न्यूड पोस्टर, uh, मतलब रिलीज हुआ है, तो उससे हमारे यंगर जनरेशन पे कुछ, uh, लाइक यू नो इफेक्ट पड़ेगा?
Yeah, hi, Prerna. गलत असर नहीं, मुझे नहीं लगा, मुझे नहीं लगा।
<laughs> आप अपने बच्चों के सामने मतलब ऐसा, uh, पोस्टर लॉन्च करते इस सब में कुछ?
हाँ, आप स्विमिंग पूल में कभी गई हैं? <laughs> स्विमिंग पूल में कभी गई हैं आप?
<laughs>
हाँ, तो फिर
Uh, hi Aamir, here Tanya from Gulistan news.
हाँ, Hi, hi Tanya.
Uh, Aamir, आपने Satyamev Jayate के ज़रिए बहुत सारे मैसेज लोगों को दिए। हमारी bollywood की भी कई एक्ट्रेसेस ऐसी हैं जो अपनी फिल्म के ज़रिए लोगों तक मैसेज पहुंचाना चाहती हैं, लेकिन जिस तरीके से हमने देखा कि आप जो मैसेज पहुंचा रहे हैं लोग उसको काफ़ी ज़्यादा पसंद कर रहे हैं, लेकिन bollywood की एक्ट्रेसेस वो मैसेज, अ, अ, ढंग से ऑडियंस तक पहुंचा नहीं पाती या फिर लोग उनको पसंद ज़्यादा नहीं करते, क्योंकि मेल ओरिएंटेड फिल्म लोग ज़्यादा देखना पसंद करते हैं according to women oriented film. इस पर आपका क्या रिएक्शन है? क्या आपको लगता है अभी तक ऐसा है इंडस्ट्री में?
आई थिंक अभी हाल ही में एक फिल्म आई थी क्वीन, जो कंगना जी ने की थी, बड़ा अच्छा उसका रिस्पॉन्स रहा, लोगों ने बहुत पसंद किया उस फिल्म को। तो मुझे लगता है उसका भी बहुत गहरा असर हुआ लोगों पर। आ, और तो ऐसा नहीं लगता मुझे। आई थिंक, uh, फिल्म अच्छी हो तो उसका अस-, अच्छा असर होता है लोगों पर। आई डोंट थिंक, uh, ये आपका कहना सही है कि ज़्यादातर ऑडियंसेस जो हैं वो मेल ओरिएंटेड फिल्म्स ज़्यादा कामयाब होती हैं, ये हम देखते हैं। लेकिन कई दफ़ा हीरोइन ओरिएंटेड फिल्म्स भी बहुत ज़्यादा कामयाब हुई हैं, ऐसा नहीं है। इतिहास में आप देखेंगे और गीता या नागिन बहुत बड़ी हिट हुई हैं फीमेल ओरिएंटेड, प्रतिघात और मदर इंडिया, बहुत सारी फिल्में हैं। तो ऐसा नहीं है, हो, हो, आई थिंक कि स-, फिल्म सही हो तो उसका फिर अच्छा असर होता है।
आमिर, हीरो हीरोइन की आप बात कर रहे थे तो, अ,
Sir, yeah.
किसकी? हाँ, हाँ, हाँ।
हीरो हीरोइन की आप जैसे अभी बात कर रहे हैं तो बहुत सारी एक्ट्रेसेस भी हैं जिनके इश्यूज हैं और आप चाहें तो एड्रेस ऐसे कर सकते हैं। उनका कहना है कि, अ, जो मेल एक्टर्स हैं उनकी फ़ीस हमसे ज़्यादा है। हालाँकि बॉक्स ऑफिस पे कई फिल्में जो आपने जिक्र की वो भी अच्छा बिजनेस कर चुकी हैं, उसके बावजूद भी मेल एक्टर्स को ज़्यादा पे क्यों किया जाता है?
जी, जी।
ऐसे में जब हमारी, अ, कुछ डायरेक्टर से बात हुई, दे, दे सेड बॉक्स ऑफिस पे जो खान्स कलेक्शन लाते हैं वैसे एक्ट्रेसेस नहीं ला सकती हैं। तो what's your comment on this? तो उनकी फ़ीस उनको कम ही मिलनी चाहिए।
दे-, देखिए, एक्चुअली अनफॉर्चुनेटली क्या है, जो हमारा समाज है वो बहुत ही, अ, पेट्रियार्कल हमारी सोसाइटी है, ये फैक्ट है। इसमें ना सिर्फ मर्द पेट्रियार्कल है लेकिन औरतें भी पेट्रियार्कल हैं, उनकी जो सोच है, और उसका असर फिर अलग-अलग तरीके से होता है और ये उसका एक असर है। अम, होता यह है कि फिल्म इंडस्ट्री में अगर आप किसी प्रोड्यूसर को बोलें कि किसको पैसा ज़्यादा मिलना चाहिए, कम मिलना चाहिए, उसको लड़का और लड़की में कोई इंटरेस्ट नहीं है। उसको इंटरेस्ट है कि क्या चीज़ बिकती है। अगर हीरो नहीं बिकता, राइटर बिकता है। जैसे एक वक्त था सलीम जावेद बिकते थे, स्टार सलीम जावेद होते थे, सलीम जावेद रिटन बाय सलीम जावेद मतलब मुझे फिल्म देखनी है, तो उनको सबसे ज़्यादा पैसा मिलता था। तो जहां तक प्रोड्यूसर का सवाल है, वो ये देखता है कि भाई कौन इंसान, चाहे वो मर्द हो या औरत हो, राइटर हो, एक्टर हो, डायरेक्टर हो, जो भी उसकी पोजीशन है, अगर वो सीटें भर सकता है तो उसको मैं ज्यादा दे सकता हूं। अल्टीमेटली वो बिजनेसमैन है, उसको मुनाफा कमाना है। तो आमतौर पे देखा जाता है कि जो मेल स्टार्स हैं वो ज़्यादा बड़े स्टार्स हैं, वो ज़्यादा उनकी फिल्में ज़्यादा आमतौर पे काम, कामयाब होती हैं। हमारा मन ऐसा है क्योंकि हम एक पेट्रियार्कल सोच से हम सब निकले हैं, मैं भी उसी सोच से निकला हूँ, आप भी उसी सोच से निकले हैं। तो जब तक हम इस सोच को नहीं बदलेंगे तो हमारे हीरोज़ नहीं बदलेंगे। जब हमारे हीरोज़ बदलेंगे, जब मैं हीरो से कहता हूँ, मैं मेरा मर्द या पुरुष या नारी से, पुरुष या नारी की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, hero means as a hero, उसमें नारी भी हीरो हो सकती है, पुरुष भी हीरो हो सकता है। तो हीरोइज्म की जो कहानी है जब हम देखते हैं, या हीरोइज्म क्या है, दस लोगों को मारना, क्या ये हीरोइज्म है, या किसी को मदद करना, <laughs> ये हीरोइज्म है। तो हीरोइज्म की डेफिनेशन क्या है हमारे लिए, वो जब चेंज होगी और जब ये सारी चीज़ें चेंज होगी तब जाके ये मुझे लगता है इसमें भी तब्दीली आएगी। इस वक्त तो मार्केट फोर्सेस डिक्टेट करते हैं, तो जो ज़्यादा सीटें भर सकता है पहले वीकेंड में उसको ज़्यादा पैसे भी मिलते हैं, फिर चाहे
अच्छा, एक और सवाल, एक,
Sir, yeah, sir, sir, yeah.
वो लड़की हो लड़का हो उससे कोई फर्क नहीं
एक, एक,
Sir,
पड़ता।
एक और सवाल था आपसे
sir, yeah.
हाँ हाँ
Sir, yeah.
आमिर, एक और सवाल।
हाँ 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 गवर्नमेंट सपोर्ट की मुझे लगता है कि नहीं, हमारे शो में तो हमें गवर्नमेंट सपोर्ट की ज़रूरत नहीं है इस वक्त, लेकिन मुद्दों में सरकारों का बड़ा योगदान है और होना चाहिए, और हम उम्मीद भी करते हैं, चाहे वो राज्य सरकारें हों या केंद्र सरकार हो, तो इन सारे मुद्दों में बहुत ही बड़ा हाथ है सरकारों का। अभी बहुत जल्दी है बोलना, I think it's too early to say.
Sir, yeah.
Yeah
Aamir,
Hello.
Sir, hello. Sir, first of all, congratulations and hats off to you and your team who work so hard, who work so hard towards the society.
thank you.
Sir, I need to ask, sir, ये ऐसा आपको कब फील हुआ सबसे पहले जब you know there's there's a need to change? आपका ऐसा अंदर कब आया था? मतलब you the way you're working towards the society, when was the first time it strike your chord?
Well, it's
I have to do something for the society.
okay. So this will be the last question because it's slightly longish answer, <laughs>
<laughs>
but it's an interesting answer.
एक्चुअली एक इंसान का बहुत गहरा असर हुआ है मुझ पर। वो इंसान यहाँ है नहीं तो मैं खुल के बात कर सकता हूँ। वो है सत्यजीत भटकल, जो डायरेक्टर है हमारे शो के। वो मेरे साथ स्कूल में थे। सत्या मेरे साथ स्कूल में था, हम बॉम्बे स्कॉटिश में साथ में थे। स्कूल के, स्कूल में वो फर्स्ट आता था, अव्वल आता था वो हमेशा। पढ़ाई में बहुत तेज़, बहुत ज़हीन, पूरी दुनिया उसके सामने थी, वो जो चाहता था वो कर सकता था। मैं ठीक था, एवरेज,
हमारे जैसे।
और मुझे इंटरेस्ट भी नहीं था इतना पढ़ाई में उस वक्त। तो जब हम कॉलेज में आए और हमारी ज़िंदगी आगे बढ़ी तो वो जो है सोशल वर्क की तरफ बढ़ने लगा, उसका झुकाव सोशल वर्क की तरफ बढ़ने लगा, गरीबों की मदद करना, उसने लॉ सीखी, फिर सोशल वर्क में अपना वक्त देना। मैं एक्टर बन गया, मैं स्टार बन गया, मेरी पहली फिल्म ही कामयाब हो गई। उसके बाद जैसे जैसे मेरी फिल्में आगे बढ़ी, मेरा करियर और ऊपर धीरे धीरे जाता गया। हम जब भी मिलते थे मुझे बड़ा बुरा लगता था, मैं हमेशा गिल्टी फील करता था कि यार मैं अपनी ज़िंदगी में कामयाब तो हूँ और वो काम कर रहा हूँ जिससे मैं मुझे मज़ा आ रहा है, लेकिन यार ये जो है ये दूसरों के लिए काम कर रहा है, ये अपनी ज़िंदगी किसी और को हेल्प करने में लगा रहा है, मैं क्यों नहीं कर रहा हूँ। मुझे हमेशा ये बात चुभती थी। वो ये कहता नहीं था मुझसे कभी। तो ये बात मेरे माइंड में हमेशा प्ले होती थी। और जैसे जैसे मैं और ज़्यादा कामयाब होता गया, मुझे और लगता गया कि यार मैं क्यों नहीं कुछ कर पा रहा हूँ। तो मैं डोनेशंस बहुत करता था, अब भी करता हूँ, लेकिन उससे मुझे वो फीलिंग नहीं आती थी। तो फिर मुझे लगा जैसे जैसे टेलीविज़न बदलने लगा, क्योंकि एक टाइम पे दूरदर्शन था, एक ही चैनल था, फिर टीवी में बदलाव आया, TV medium as a medium उसमें बड़ी तब्दीली आई, हर घर में एक टीवी आ गया, टीवी चैनल्स आए बहुत सारे, और जनरल entertainment के चैनल्स आए, न्यूज़ चैनल्स आए अलग अलग। फिर मुझे ये थॉट आया कि यार ये एक मीडियम है टेलीविज़न का जो बहुत ही ताकतवर मीडियम है, और मुझे अभी 15-20 साल हो गए हैं इंडस्ट्री में, तो मैं अगर इसका इस्तेमाल करूं तो शायद मैं कुछ कर पाऊंगा। जो कुछ मैंने इज्जत कमाई है, जो लोगों का प्यार कमाया है, मैं उसका इस्तेमाल कर सकता हूं टेलीविज़न पर आकर और उन मुद्दों के बारे में बात कर सकता हूं जिससे लोगों की ज़िंदगी में फ़र्क आ सकता है। आ, तो यहाँ से ये थॉट आया। आ, इसको भी 5-6 साल हो गए <laughs> मतलब काफ़ी टाइम हो गया था। और फिर जब उदय जी आए और उन्होंने मुझे एक गेम शो ऑफर किया था, मैंने कहा मुझे गेम शो में इंटरेस्ट नहीं है। तो उन्होंने कहा आपको क्या इंटरेस्ट है? मैंने कहा मुझे ऐसा कोई शो करना है जिसमें हम समाज को एक बड़े पैमाने पे बदलने की उम्मीद कर सकते हैं या कोशिश कर सकते हैं। तो फिर उन्होंने इंटरेस्ट दिखाया और फिर मैंने सबसे पहले फ़ोन किया सत्या को।
और सत्या को मैंने कहा कि यार ये मेरा आइडिया है, एक टीवी शो बनाते हैं मुद्दे को लेके। और फिर सत्या, उनकी पत्नी स्वाति, लैंसी जो उनके दोस्त हैं, ये तीनों सोशल सेक्टर में एज जर्नलिस्ट ऐसे अलग-अलग तरीकों से काम कर रहे, करते आ रहे हैं पिछले 25 सालों में। तो सत्या बड़ा एक्साइटेड हुआ और उसने कहा कि यार जो 25 सालों से मैं करने की कोशिश कर रहा हूँ, लोग मेरी बात सुनते नहीं हैं, तो शायद तेरी बात सुन ले यार, तो हम लोग ज्वाइन हो जाते हैं। तो ये एक तरह से एक जॉइंट एफर्ट है हम सब का, जिसमें कि हम जर्नलिज्म को कंबाइन कर रहे हैं स्टोरी टेलिंग के साथ। Satyamev Jayate क्या है, हम एक टॉपिक लेते हैं और उसको हम आपके सामने रखते हैं। कन्या भ्रूण हत्या, मैं आपको उदाहरण देता हूँ। कन्या भ्रूण हत्या एक टॉपिक है। अब मैं शुरू कर सकता हूँ कि दोस्तों आज हम बात करेंगे कन्या भ्रूण हत्या, कन्या भ्रूण हत्या के बारे में। लोगों का रिएक्शन, अरे यार कन्या भ्रूण हत्या यार हमको आज बहुत बोर करने वाला है, कन्या भ्रूण हत्या यार हमको मालूम है यार, यार ये सब प्रॉब्लम है यार, और कुछ बता यार। ये रिएक्शन आता लोगों का। हमने शो उस तरह शुरू नहीं किया। हमारे रिसर्च में जो जो आया हमने वही बताया, कोई बात हमने रोकी नहीं। लेकिन हमारा तरीका क्या था बताने का, हमने शुरू किया शो कि दोस्तों मैं अक्सर लोगों से पूछता हूं कि आपकी ज़िंदगी में सबसे अहम, सबसे इंपॉर्टेंट इंसान कौन है? तो अक्सर मुझे जवाब आता है कि माँ, मेरी माँ सबसे अहम है मेरे लिए। और बात भी सही है, जब मैं अपने माँ के बारे में सोचता हूँ, जिस तरह से उसने मेरी परवरिश की है बचपन से लेके पैदाइश, पैदा मेरी माँ ने किया, और हर कदम पर अगर उसने मेरा हाथ नहीं थामा होता तो मैं आज जिंदा नहीं होता। खुद उसने खाना नहीं खाया, मुझे खिलाया। इतनी सैक्रिफाइसेस की हैं एक माँ ने। तो मैंने आपको पहले इमोशनली एक माँ के साथ कनेक्ट किया, अपनी माँ के साथ कनेक्ट किया, और फिर मैंने कहा कि चलिए देखते हैं कि आज हम अपने माँओं के साथ क्या बर्ताव कर रहे हैं। अब मैं कहानी आपको सुनाता हूं एक माँ की। आपका देखने का नजरिया बदल जाता है। अगर मैं आपको बोलूं कन्या भ्रूण हत्या में एक महिला है जिस पे अत्याचार हुआ है, तो आप बोलेंगे अरे एक महिला है जिस पे अत्याचार हुआ है। ये महिला नहीं है, ये माँ है। जैसे आपकी माँ है, जैसे मेरी माँ है, ये माँ है। तो ये होता है तरीका बताने का, स्टोरी टेलिंग। मैं इसमें कुछ फिक्शन नहीं डाल रहा हूँ, कहानियां सब सही हैं, सब असली कहानियां हैं, असली लोग हैं। रिसर्च जो कहता है हमको, हम वही दिखा रहे हैं। लेकिन जो तरीका है मेरे बताने का वो ऐसा है कि मैं आपको जज्बाती तौर पे उस चीज़ से जोड़ूं। तो ये हम करने की कोशिश कर रहे हैं Satyamev Jayate में। इन एसेंस अगर हम इसको डीकंस्ट्रक्ट करें तो हम जर्नलिज्म को कंबाइन कर रहे हैं स्टोरी टेलिंग के साथ, ताकि लोगों पर जो जानकारी मिले वो तो मिल ही रहे, लेकिन उसके साथ साथ उनका उन पे असर हो जज्बाती तौर पे, दिल पे लगनी चाहिए बात। और मेरी आप सबसे ये रिक्वेस्ट है कि हम सबका एक रोल होता है ज़िंदगी में, और आप पत्रकार हैं, आप जर्नलिस्ट हैं, आपका ये रोल है कि आप लोगों को, लोगों तक कई चीज़ें पहुंचाएं। हम ये जो कोशिश कर रहे हैं Satyamev Jayate में, आ, पता नहीं हम लोग आ, किस हद तक कामयाब होंगे, लेकिन यकीनन एक शुरुआत हुई है, यकीनन इसका असर हुआ है, आ, और इससे हमें बड़ी ताकत मिली है कि बदलना मुमकिन है, चीज़ों में एक्चुअली तब्दीली आना मुमकिन है। अगर महाराष्ट्र में फीमेल फीटिसाइड का जो आंकड़ा है, रेशियो लड़कियों का लड़कों के मुकाबले 890 अगेंस्ट 1000, वो अगर 950 हो जाएगा, 50 पॉइंट बढ़ेगा, बहुत बड़ी बात है। मतलब नीचे जा रहा था वो, वो रुक के अगर ऊपर आया है तो ये बहुत बड़ी बात है। और ये अभी तक सिर्फ महाराष्ट्र ने रिवील किया, बाकी स्टेट्स राज्यों का भी आएगा नंबर, और मुझे यकीन है कि वहां भी आप देखेंगे कि ये नंबर ऊपर गया है, ये मुझे ये भरोसा है मुझे। तो मुमकिन है, ये मेरी बिलीफ है कि ये मुमकिन है, और इस बिलीफ को मैं चाहूंगा कि आप भी लोगों तक पहुंचाएं। बहुत हो गया कि हम लोग जो निराश होकर हर चीज, हर चीज में हम निराशा <laughs> देखते हैं, इससे हमको थोड़ा निकलना है। हर चीज में हम निराशा ना देखें, हम हर चीज में उम्मीद देखें। उम्मीद से ही दुनिया कायम है और उम्मीद से ही हम आगे बढ़ सकते हैं। और जब उम्मीद हमारे साथ होगी तब अलग-अलग रंग होंगे हमारे साथ और हम दुनिया बदल सकते हैं, ये मेरा मानना है। तो मेरा, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इसी उम्मीद को आप भी लोगों तक पहुंचाएं, इस मुमकिन है कि जज्बात को आप लोगों तक पहुंचाएं। Thank you so much, thank you.
Aamir, Aamir एक सवाल, Aamir, Aamir, Aamir once, Aamir, Aamir
One.
Please one one.
What what what
Aamir, अ, बात की जाए, आपने कहा कि आप इससे काफ़ी जुड़े हुए हैं इस शो से, लेकिन, अ, जब होस्ट की बात की जाए तो प्राइज मनी भी मैटर करती है, जैसे चाहे, आ, आ, सलमान हो, अमित जी हो, सभी पैसे अपने हर सीज़न के हिसाब से बढ़ाते हैं।
जी बैठिए ना
तो क्या आपने, अ, इस, इतना ज़्यादा जुड़े हैं तो आपने कम किया है या बढ़ाया या उतने पे ही आप शो होस्ट करें?
जी। बहुत आपने इंटरेस्टिंग सवाल पूछा, मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब, अ, स्टार ने मुझसे पूछा आप क्या चार्ज करेंगे, तो मैंने कहा आपको जो देना है आप दीजिए। तो उदय जी को मैंने कहा आपको जो देना है आप दीजिए, मुझे पैसों के बारे में मत बताइए, मुझे आप शो करने दीजिए। ये मेरा उनको जवाब था। और मुझे बड़ी खुशी होती है कि मुझे ये जो मैं काम कर रहा हूँ, मुझे एक तो काम करने की खुशी होती है और मुझे खुशी ये भी होती है कि इस काम के मुझे जो कुछ पैसे मिलते हैं वो मेरे मेहनत की कमाई के पैसे हैं और उस मेहनत की कमाई को मैं एक अच्छे दिशा में डाल रहा हूँ। वो मेरा वक्त जो है, जो कुछ मेरा टैलेंट है जो ऊपर वाले ने दिया है, वो मैं एक अच्छे काम में लगा रहा हूँ और एक अच्छा काम करके मैं पैसे कमा रहा हूँ। इससे मुझे बड़ी खुशी होती है और मुझे गर्व महसूस होता है <laughs> कि ऐसे मैं I don't know, आप बताइए मैं बेहतर इंसान हूँ या नहीं है, मैं अपने बारे में क्या बताऊँ, मैं क्या बताऊँ। So anyway, I didn't ask them for money. I said them pay me what you want. Thank you so much. Thank you.